नमस्कार दोस्तों, jai mata di. मैं हूं आपकी दोस्त मानवी शर्मा। प्राण शक्ति देती maa kushmanda. पवित्र और शुद्ध मन में नवरात्र के चतुर्थ दिन maa kushmanda की आराधना कर भक्तगण अपनी आंतरिक प्राण शक्ति की ऊर्जावान बनाते हैं। kushmanda का अभिप्राय कद्दू से है। एक पूर्ण गोलाकार व्रत की भांति मानव शरीर में स्थित प्राण शक्ति दिन रात सभी जीवन जंतुओं का कल्याण करती है। प्राण शक्ति बुद्धिमत्ता और शक्ति की बुद्धि करती है। कु का अर्थ है छोटा, ऊर्जा का अर्थ है अंड का अर्थ है ब्रह्मांडीय गोला। धर्म ग्रंथों से मिलने वाले वर्णन के अनुसार अपनी मंद और हल्की सी मुस्कान मात्र से अंड को उत्पन्न करने वाली होने के कारण ही इन्हें kushmanda कहा गया है। जब सृष्टि का अस्तित्व नहीं था, चारों ओर अंधकार ही अंधकार था, तब kushmanda devi महाशून्य से अपने मंद हाल से उजाला करते हुए ब्रह्म तत्व से मिलाकर ब्रह्मांड बना। इस प्रकार माँ दुर्गा का यही जन्म और आदर्शिक रूप है। जीवों में इनका स्थान अनाहत चक्र में माना गया है। नवरात्र के चौथे दिन सूर्यलोक में इन माता की पूजा होती है। उस लोक में निवास करने की क्षमता और शक्ति केवल इन्हीं में है। इनके स्वरूप की कांति और तेज मंडल भी सूर्य के कमंडल, धनुष बाण, कमल पुष्प, शंख चक्र, गदा और सभी सिद्धियों हाथ में अमृत कलश भी है। इनका वाहन सिंह है और इनकी भक्ति से आयु, यश और आरोग्य की वृद्धि होती है। maa kushmanda अपने भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूर्ण करती हैं। माँ के पूजन से परम पद की प्राप्ति हो सकती है। ये थी एसएम न्यूज़ की रिपोर्ट।